जी नमस्ते, जय जगन्नाथ। मैं हूं गौरांग पंडा, Panda ASTROOGY में आप लोगों का स्वागत करता हूं। एक नए वीडियो के साथ कुछ नॉलेज को मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। BRISCHIK LAGNA, BRISCHIK LAGNA एक ASTRO PREDICTION मंथली, संक्रांति से संक्रांति तक का। इसको राशि के हिसाब से मत देखिए, ये लग्न के हिसाब से देखिए। स्कॉर्पियन असेंडेंट, ये यहीं पर आपका एक लिखा होगा है तो मेष से अगर हम गिनती करेंगे ये 8 नंबर का है, मगर यहीं पर आपका एक लिखा होगा, तब तो ये वीडियो आपके लिए है। सूर्य का संक्रमण से अगले महीने का सूर्य का संक्रमण तक का ये वीडियो है, संक्रांति से संक्रांति तक का। जैसे कि 17 SEPTEMBER 2022 को सूर्य का संक्रमण होता है, एग्जैक्टली सुबह सात बजकर बाईस मिनट। ये दिल्ली का मैंने टाइम लिया है, ये दिल्ली का मैंने टाइम लिया है। एंड उसी टाइमिंग में अगर कोई बच्चा या कोई बच्ची जन्म लेता है तो, तो अगर ज्योतिष में आपका रुचि है तो इसको मिलता है भद्रा योग, हंस योग, पंच महापुरुष योग में से दो योग, गजकेसरी योग, चंद्रमंगल योग और बुधादित्य योग। मगर एक नेगेटिव योग यहाँ मिलता है, केमद्रुम योग। केमद्रुम योग तभी बनता है जब भी चंद्रमा के आगे और पीछे कोई प्लानिट ना हो। बहुत नेगेटिव योग है। एक सोच की दुनिया में इंसान को ले जाता है, जो सोच की हमारा मन का वो अवचेतन मन को ट्रांसफॉर्मेशन होता है। बाकी में देखा जाए तो सच्ची में अवचेतन मन ही हमें चलाते हैं, कंट्रोल करते हैं, ड्राइव करते हैं। और जितने सारे पॉजिटिव या नेगेटिव जितने सारे सोच हम मन में भर देते हैं वो एग्जैक्टली उसको ट्रांसफ़र करता है अवचेतन मन को। बहुत इम्पैक्ट पड़ता है हमारा जीवन के ऊपर। मैं कई कई वीडियो में इसको व्याख्या किया है। तो ये योग मिलता है, इसमें नक्षत्र डिवीजन, ट्रांजिट ऑफ प्लैनेट्स, तारा चक्र चंद्रमा से, एक्सपेक्टेशन ऑफ प्लैनेट्स और 17 तारीख से 17 OCTOBER तक का डेली लाइफ चंद्रमा के ट्रांजिट के हिसाब से कैसे चलेगा उसका एक झलक मैंने दे रखा है। ये अगर आपका सही मायने में काम करता है तो कमेंट सेक्शन में आप बताइए, नहीं तो इसको हम ओमिट कर देंगे, क्यों आपका 10-20 मिनट हम लेंगे। BRISCHIK LAGNA, स्कॉर्पियन असेंडेंट, ये लग्नाधिपति आपका मंगलदेव है, सेनापतित्व है, एग्रेसिव फॉर फाइट, कावर्डनेस आप में नहीं है, चाहे क्या कुछ हो जाए।
हमेशा aggressive for the fight, cowardness नहीं है, चांस ही नहीं है। इसको क्या व्याख्या करें? फालतू में किसी में चीज में ना उलझे, मगर अपने पर कुछ आए ना, वो छोड़ने को तैयार नहीं है, चाहे क्या कुछ हो जाए। पर्सन एक हो और आए हैं चार, कुछ चिंता की बात नहीं है। टोटल मार्शियल एक्टिविटीज है, सेनापति की, एक सैनिक की जोश है। कहीं अगर आपका लग्नाधिपति यही मंगलदेव डेबिलिटेड नीच हो गया, अफेक्टेड अफ्लिक्टेड हो गया बाय कोई मालेफिक क्रूएल प्लानेट, तो ये सब चीज़ों में आपका कमी दिखाई पड़ता है। एंड ये लग्न सत्रह नंबर का नक्षत्र बिलोंग्स करता है, अट्ठारह की बिलोंग्स करता है। तो ये लग्न में है एक हिप्नोटिज्म पावर। ये BRISCHIK LAGNA में एक हिप्नोटिज्म पावर होती है। बेसिकली बहुत सारे पॉलिटिशियंस BRISCHIK LAGNA की होते हैं, लैंड लॉर्ड्स, रियल एस्टेट का बिजनेस, भूमिपुत्र कहा जाता है ना मंगलदेव को। और इनके लिए सबसे मालेफिक प्लैनेट होती है शनिदेव, सबसे मालेफिक प्लैनेट होती है शनिदेव। एंड कभी कभार क्या कुछ प्रॉब्लम देखे, कोई बच्चा का कोई प्रॉब्लम है तो अपना पेरेंट को बताता है, पापा को बताता है। छोटी सी बच्चा है ना, स्कूल में कोई झगड़ता है तो आके वह पापा को बताता है कि पापा वो ऐसा करता है, मारते हैं मेरे को, खेलने नहीं देते है, वगैरह वगैरह। सो मंगलदेव का लग्न यहीं पर है। कहीं अगर कुछ प्रॉब्लमेटिक है तो आप मंगल का इष्ट देवी जो होती है माता बगलामुखी, वो वैष्णवी है, आप आराम से बगलामुखी का स्मरण करें, प्रार्थना करें, ध्यान करें, स्तोत्र करें, सहस्रनाम स्तोत्र करें, कवच पढ़े, हृदय पढ़े, बहुत फायदेमंद का चीज़। और एक विशेष सूचना, 20 तारीख को एक जन का वो बगलामुखी पूजन किया गया था एंड मैंने एक छोटा सा वीडियो क्लिप्स मेरे चैनल में डाल रखा है। इसका लिंक्स कैसे बनाया जाता है मेरे को पता नहीं, मेरे को आता नहीं, मैं अच्छा समझता हूँ आपको डायरेक्ट वीडियो में बोल देने में। तो कहीं अगर आपका वो एनमिटी शत्रुओं के द्वारा, शत्रुओं के लिए आप कहीं ना कहीं नुकसान में पड़ते हैं, आपका सामने तो कोई आकर क्या कुछ कोई नहीं बोलेगा, क्योंकि BRISCHIK LAGNA बहुत हिम्मत वाले होते हैं, वो सामने करने में माहिर है।
मगर जो इनविजिबल एनिमिटी है आपका, जो इनविजिबल एनिमिटी है, आपके सामने बहुत मीठी मीठी बातें करेंगे मगर आपका जाते हुए क्या काट देंगे आपका कुछ कहा नहीं जा सकता। अगर इस तरह का कुछ फीलिंग्स आपको हो रहा है कि उनके वजह से आपको बहुत नुकसान झेलना पड़ता है, तो ना आप पूजा करें ठीक है, मंदिर नहीं जा सकते ठीक है, बगलामुखी का ध्यान वगैरह ना करें ठीक है, कम से कम आपका मन में ही इतना होना चाहिए श्रद्धा एंड भक्ति। वो वीडियो को हर रोज़ सुबह बस अपना मोबाइल में प्ले अप कर देना, कान में बस सुनना काफ़ी है, जाए अपना काम में काफ़ी है। उसका जो इम्पैक्ट होता है ना, उसका आपका अवचेतन मन में इतना गहराई तक पड़ता है, आप सोच भी नहीं सकते कितना पावरफुल चीज़ है बगलामुखी का ध्यान, कवच, हृदय मंत्र, बीज मंत्र वगैरह वगैरह। छत्तीस का अक्षर होता है मंत्र, सैंतीस नहीं होना चाहिए, होने से मिस्टेक होता है। माना जाता है किसी सिचुएशन में अगर आप भी हो अंडर माता बगलामुखी का मंत्र आपको याद आ गया तो आपको कैसे भी वो कंप्लीट हो छत्तीस के छत्तीस करना है। बहुत कुछ है। सो ये एक एडवाइस है मेरे व्यूअर्स के लिए, बेसिकली करे या ना करे ये आपके ऊपर डिपेंड है। मंगलदेव आपका सेवेंथ हाउस में है, ट्रांजिट में, और यही मंगलदेव चंद्रमा के नक्षत्र में है जो कि आपका भाग्य भाव का अधिपति, अच्छे में है मगर शुक्र के घर में है, सेवेंथ हाउस स्पाउस का घर में है। पार्टनरशिप का बिजनेस अगर है, नया अभी कुछ नहीं करना, अगर पहले से है थोड़ा शांत मेंटेन करें, समझे कि सामने वाला क्या बोल रहा है, एग्जैक्टली चीज़ों को गौर से स्टडी करें। कोई सिग्नेचर देना पड़ता है तो आफ्टर स्टडीड, ऐसे डिस्टर्बेंस में ऐसा क्या कुछ डिसीजन ना ले आना अच्छा है। क्यों? मंगलदेव लगभग लगभग इसी टाइमिंग का लास्ट तक रहेगा, सोलह तक, सोलह OCTOBER तक। ये चंद्रमा को मत लीजिए, चंद्रमा ढाई ढाई दिन में एक एक राशि ट्रांजिट करते हैं, या मंगलदेव अकेला ही रहेंगे सातवां हाउस में, वो लग्न को देखते हैं। एंड शनि अभी के लिए धनिष्ठा नक्षत्र में बिलोंग्स करता है जो कि मंगल का नक्षत्र। ऑफकोर्स शनि का दृष्टि में नहीं है कौन, मंगलदेव, फिर भी कहीं ना कहीं नक्षत्र रिलेशनशिप में आते हैं शनिदेव, जो कि आपके लिए सबसे बड़ा मालेफिक होता है। सो सेवेंथ हाउस स्पाउस का कारक है, बिजनेस का कारक है, कंजुगल लाइफ का कारक है।
फॉरेन से रिलेटेड क्या कुछ अगर काम काज है, कारक है। सेवेंथ हाउस में एक इंटीमेसी आती है, दो दिलों का बात जो जुड़ाव होता है, सेवेंथ हाउस। दो दोस्त हो सकता, दो पार्टनर हो सकता, दो प्रेमी हो सकता, पति पत्नी हो सकता, जहां पर कि और कुछ है ही नहीं, जहां पर और कुछ है ही नहीं, वो दोनों जो डिसीजन करे वो फाइनल है। ये सेवेंथ हाउस है। सो इसी लिहाज से मंगल का सेवेंथ में होना आपका एग्रेसिवनेस को इसी चैप्टर में, इसी डिपार्टमेंट में, इसी सब्जेक्ट में दर्शाता है। थोड़ा कूल डाउन रहे, क्या कुछ बोलने अगर जा रहा है, अगर आप भी गए आप हॉट टेम्परामेंट में, एक दो तीन सेकंड का एक टाइमिंग गैप रखें, ताकि आपको सोचने के लिए टाइम मिलेगा कि एग्जैक्टली आप क्या कहने जा रहे हैं या क्या कहने वाले हैं। इसमें आपका बहुत सुधार आ जाएगा। स्पेशल एडवाइस है आपके लिए BRISCHIK LAGNA। मेरा कई सारी दोस्त BRISCHIK LAGNA है, है उनमें बहुत बढ़िया है, इन मतलब hypnotism power and attracted towards opposite sex, ये सत्य है। अगर मेल है तो तब फिल्म फीमेल साइड से, अगर फीमेल है तो मेल साइड से बहुत अट्रैक्शन मिलता है अपोजिट सेक्स से। BRISCHIK LAGNA सत्रह आठ, ये जो नक्षत्र होता है सोलह एंड सत्रह नंबर का। सिक्स हाउस में आपका राहु है, मंगल का खुद का घर है। ये आपका कामकाज, नौकरी, पैसा, जॉब का जगह है। एंड राहु शुक्र की नक्षत्र डिवीजन में बिलोंग्स करता है, जो शुक्र की आपका सातवां घर का एंड बारहवां घर का है। पहले से अगर आपका कुछ डिस्प्यूट रहा हुआ है पति पत्नी में, ये पीरियड उतना सुइटेबल नहीं होता है सॉल्व होने के, मगर अगर आप चाहे एक साइलेंस मेंटेन करें, अपनी तरफ से ज़्यादा कहा सुनी ना करे एंड इसमें कोशिश करे, चीज़ें सुलझ जाएगा। चीज़ें सुलझ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका राहुदेव सिक्स हाउस में, बृहस्पति आपका फिफ्थ हाउस में है। आपके लिए बृहस्पति बहुत फायदेमंद है, फिफ्थ हाउस का कारक है। प्रॉब्लम ये रेट्रोवेशन में है एंड शनि की नक्षत्र में है, जो शनि की आपके लिए मैलेफिक है। सो चीज़ों को सुलझाने को कोशिश करें ठंडा दिमाग से, टेम्परामेंट को छोड़ दीजिए, डिसीजन मेकिंग को पेशेंस के साथ करें, किसी अंडरटेकिंग में सिग्नेचर मत किया करें। एंड ये टाइमिंग में क्रेडिट ना करे तब तो अच्छा है, कम से कम इसी महीने इसी अंतराल में कर्जा ना ले, क्रेडिट ना ले। बैंक से अगर अप्लाई हुआ हुआ आगे तब तब उसको पोस्टपोन करा दीजिए। क्यों? कोई कुछ कंडीशनली आपको अभी का टाइमिंग में मान लीजिए पैसा देगा, मगर बाद में वो कंडीशनल कुछ और हो जाएगा जिसको लेके परेशानी आपके लिए बहुत आ सकता है इन फ्यूचर। केतु देव आपका बारहवां घर में है, एक्सपेंडिचर का घर में, डायरेक्टली सेवेंथ एक्सपेक्टेशन सिक्स हाउस को है। ये टाइमिंग में क्रेडिट मत लिया करें अगर एस्ट्रोलॉजी के ऊपर उतना विश्वास है आपका। मिलने को है तब उसको, हाँ आपको प्रॉब्लम तो होगा ही होगा, फिर भी होने दीजिए, मगर ना ले क्रेडिट। और <clears throat> नक्षत्र डिवीजन शुक्र खुद का नक्षत्र में है। तारा चक्र में मंगल देव का अगर तीन नक्षत्र में आप पढ़ते हैं जन्म तारा में, मतलब आपका जन्म हुआ है तो मृगशिरा, चित्रा, धनिष्ठा, तो ये टाइमिंग आपके लिए संपत्ति तारा में पड़ता है। आपके लिए कहीं ना कहीं फाइनेंशियली गेन्स, जो दिए हुए पैसा पड़ा हुआ था शायद आपको मिल जाने वाला है, पेमेंट मिलेगा, आएगा पैसा, मगर क्रेडिट नहीं करना कोशिश करें। एंड शुक्र आपका टेंथ हाउस में है, आएंगे इलेवेंथ हाउस को। शुक्र कन्या साइन को 26 SEPTEMBER को आ जाएंगे। शुक्र आपका सेवेंथ हाउस का कारक है। अगर कोई व्हीकल खरीदने के लिए आपका मन में था, इच्छा था, चाहे वो टू व्हीलर फोर व्हीलर क्या कुछ है, तो आप मन लगाए, ये हो सकता, ये हो सकता, मगर पेन एंड पेपर के ऊपर पूरा नज़र रखें। अगर फाइनेंस में लेते हैं तो टर्म एंड कंडीशन को बराबरी से पढ़े, ऐसे पेजेस को उल्टा के लास्ट एंड में सिग्नेचर करें। टाइम नहीं है आपका एजेंट के पास, सर सर जल्दी कीजिए, जल्दी सिग्नेचर करें, मेरे को टाइमिंग है, नहीं चाहिए आपका ऋण, ऋणी ना ले। टर्म एंड कंडीशन को अच्छी ढंग से पढ़े अगर फाइनेंशियली कुछ लेने आप जा रहे हैं। बाकी बात में आपको पछताना ना पड़ सकते। बोलेंगे कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट, बाद में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट का क्या कुछ और होगा, उसमें और क्या कुछ जोड़ा दिया जाएगा, कसस रहे। मगर गाड़ी वगैरह खरीदने के लिए शुक्र आपके लिए हेल्प करेंगे। अभी इलेवेंथ हाउस को आने वाले, ये तो डेबिलिटेशन का जगह है शुक्र का, फिर भी आपके लिए फायदेमंद रहेंगे इलेवेंथ हाउस होने के बावजूद।
और शुक्र आपका मित्र तारा में पड़ते हैं, इसीलिए मैंने बोला कि अगर व्हीकल लाने का है, कार वगैरह, ये टाइमिंग ठीक है। फिर दोबारा दोहराता हूँ, पेन एंड पेपर के ऊपर कॉम्प्रोमाइज मत करें, अच्छे से पढ़े, लास्ट एंड में सिग्नेचर करें। दो दो मालिक प्लैनेट आपके लिए है अभी, राहु एंड केतु। सिक्स हाउस में राहु एंड आपका ट्वेल्व हाउस में केतु, अच्छे में नहीं है। स्टूडेंट्स मेहनत जोर लगाए, क्योंकि फिफ्थ हाउस में बृहस्पति आपका रेट्रोग्रेशन में है, बकरी में है, वो कहीं ना कहीं फोर्थ को देखता है एंड शनि की नक्षत्र डिवीजन में है उत्तरा भाद्रपदा। मेहनत के ऊपर कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए, जितना सारे स्टूडेंट्स है करेंगे तब तो अचीवमेंट पाएंगे, कहीं ना कहीं बैकडोर के पीछे मत जाइए, ये आपके लिए नुकसानदेही साबित होगा, अच्छा नहीं है। चंद्रमा का कुछ ट्रांजिट इसी महीने में ये आपके लिए कितना सही होता है, अगर होता है तब तो बताइएगा, अगर ठीक से ढंग से नहीं होता है तब तो बताइएगा मैं क्यों आपका बीस पच्चीस मिनट टाइम फालतू में लूँ। जिस दिन ये संक्रमण हुआ है ना, सत्रह तारीख को, सत्रह SEPTEMBER को वृषभ राशि में चंद्रमा सेवेंथ हाउस, लग्न को देखते हैं मंगलदेव, और मंगल चंद्रमा में अच्छा संबंध है, शारीरिक लिहाज से ठीक रहेगा। अगर दाम्पत्य जीवन में क्या कुछ मिस्टेक हुआ था सॉल्व हो जाएगा, ठीक देता हूँ, अच्छा है। अट्ठारह तारीख को मिथुन साइन एट हाउस अच्छा बिल्कुल नहीं है, बुध चंद्रमा में बनते नहीं है, इसको डबल टिक देता हूँ, सॉरी डबल क्रॉस देता हूँ। बीस SEPTEMBER नाइन्थ हाउस आपका शनि का सातवां दृष्टि है, फिर भी बृहस्पति का पांचवा दृष्टि अच्छा रहेगा, डबल टिक देता हूँ। अब मंगल वाले हैं ना, एग्रेसिव नेचर है। आज का डेट में जो महाकाली महासरस्वती और महालक्ष्मी जी होती है ना, सच में पावर किसका ज़्यादा है? आपने कई सारे फिल्मी एंड कहानी सुने होंगे, किसके है? मेरे ख्याल में महाकाली में होते हैं, जो जितना ताकतवर है आज का डेट में, जितना एग्रेसिव है वो अपना एम्पायर उतना खड़ा करता है। और लक्ष्मी जी अपने आप आ जाते हैं पास में, और सरस्वती जी बहुत काम का चीज़ है आज का डेट में महाकाली का। तेईस SEPTEMBER सिंह साइन आपका, दसवां घर चंद्रमा ट्रांजिट, एंड छब्बीस तारीख को शुक्र आ जाएंगे आपका इलेवेंथ, फिर भी शुक्र के साथ चंद्रमा प्रोफेशनली अच्छा है, डबल टिक देता हूँ। पच्चीस को कन्या साइन इलेवेंथ हाउस एंड शुक्रदेव तुला को आएंगे छब्बीस तारीख को। एक दिन तक बुद्धदेव यहीं पर रेट्रोग्रेशन की पोजीशन में है, चंद्रमा आ जाएंगे, सूर्य चंद्रमा एंड बुध इलेवेंथ हाउस बेटर है।
तुला साइन बारहवां घर केतु के साथ ग्रहण दोष बनेंगे और सात, सातवां दृष्टि में राहु का आ जाएंगे, अच्छा नहीं सर जी आपके लिए, डबल क्रॉस देता हूँ। BRISCHIK LAGNA, हमेशा लग्न में चंद्रमा शुभ ही श्री चंद्र कहलाता है, अच्छा है, किसी भी इम्पॉसिबल काम में हाथ डालिए जो अभी तक हुआ नहीं हो रहा था। धनु साइन सेकंड हाउस आपका वेल्थ का, वो बृहस्पति का घर है, बहुत अच्छा है, टिक देता हूँ। मकर साइन शनि के साथ आ जाएंगे, कम्युनिकेशन स्किल उसी दिन आपका थप पड़ेगा। घर में भाई बहन के साथ माहौल ठीक रखे, थर्ड हाउस। कुंभ साइन 6 अक्टूबर आपका फोर्थ हाउस, मानसिक तौर पे फर्स्ट आवर कुछ दोपहर तक आपका शांत रहेंगे, उसके बाद आपका मन में कुछ अशांत भावना आएंगे, क्रॉस देता हूँ। मीन साइन 8 अक्टूबर को बृहस्पति के साथ पांचवा घर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज़ के लिए बहुत ज़्यादा डबल टिक देता हूँ, ट्रिपल देता हूँ। जबकि ये कुंभ साइन से चंद्रमा धीरे धीरे चले जाएंगे, ये रेट्रोगेशन में बृहस्पति और चंद्रमा, ट्रिपल टिक देता हूँ। मेष साइन 10 अक्टूबर, ये आपका सिक्स हाउस राहु के साथ फिर से ग्रहण दोष, डिस्प्यूट क्वारेल कुछ हो सकता है आपका जॉब में। 12 अक्टूबर वृषभ राशि फिर से मंगल के साथ सातवां घर, माहौल ठीक रखे घर में, स्पाउस के साथ कहीं बाहर जाने का है। क्रॉस क्यों दिया वो टिक देने को है, सॉरी। वृषभ। मिथुन साइन चंद्रमा ट्रांजिट करेंगे 15 तारीख को आपका 8 हाउस, ऐसे भी चंद्रमा एंड बुध में रिलेशनशिप ठीक नहीं है। 17 तारीख अक्टूबर कर्क साइन आपका नाइन्थ हाउस, शनि का सातवां दृष्टि फिर भी पांचवा दृष्टि बृहस्पति का, अच्छा है, टिक देता हूँ। ये है एक मंथली चंद्रमा का ट्रांजिट का प्रेडिक्शन। इसको अगर आप शेयर मार्केट में यूज़ भी कर सकते हैं, अगर ढंग से ये काम करता है तब तो बताइएगा, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आजकल सब्सक्राइब बिल्कुल पता नहीं क्यों नहीं आप लोग करते हैं। अगर वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो चैनल छोड़ देंगे। बहुत मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, बहुत मुश्किल से टाइम को एडजस्ट करके। अगर अच्छा नहीं लगता है आप क्लियरली बताइए कि पंडित सर आप अब अच्छा नहीं लगता है, बस आइंदा नहीं आना यूट्यूब। अगर अच्छा लगता हो, इतना व्यूअर्स आप आते हैं देखते हैं, तो एक सब्सक्राइब लेने से क्या फ़र्क पड़ता है मुझे पता नहीं है। सच्ची में आप दिलो दिल से मेरे को प्यार करते हैं तो। आज के लिए नमस्ते, विदा दीजिए गौरांग पंडा को। जय जगन्नाथ। फिर मुलाकात होगा अगले वीडियो में। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। जय जगन्नाथ।